श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, नाम जपने वाले को नाम महाराज कभी निराश नहीं करते। बस थोड़ा धैर्य रखने की जरूरत होती है। धैर्य के साथ निरंतर नाम जप करते रहिए तो खुद देखेंगे कि जीवन में उनकी कृपा कैसे होने लग जाती है। हमको केवल नाम जप सांसारिक कामनाओं को ध्यान में रख के ही के नहीं करना चाहिए, हमें भगवत प्राप्ति के लिए करना चाहिए। जब हम भगवत प्राप्ति के लिए नाम जप करते हैं तो हमारे सांसारिक कार्य अपने आप होने लग जाते हैं। नाम जप करते समय इस बात का ध्यान रखना होता है कि हमको यह नहीं देखना कि हम कितने समय से नाम जप कर रहे हैं, कुछ नहीं हुआ। किसी को जल्दी अनुभव होने लग जाते हैं, किसी को थोड़ा समय लगता है। यह हमारे प्रारब्ध, निरंतर नाम जप, भाव और विश्वास के ऊपर निर्भर करता है। जीव को कभी भी नाम पर शक नहीं करना चाहिए, कि हमेशा विश्वास रखना चाहिए। जब सबके जीवन में नाम महाराज की कृपा हो रही है तो मेरे जीवन में भी होगी, मेरा भी कल्याण होगा, मेरे जीवन के अंधेरे भी खत्म होंगे। प्रारब्ध के चलते जो हमारे जीवन में शारीरिक, मानसिक और आर्थिक संकट आए हैं वह सभी समाप्त हो जाएंगे। बस निरंतर भाव और विश्वास के साथ नाम जप करते रहिए, जीवन में उजाला होकर रहेगा। आज जो कथा यदास सुनाने जा रहा है वह राजस्थान के कौशल जी ने भेजी है। उसको सुनकर आप भी समझ जाएंगे कि अंधेरे जीवन में प्रकाश कितने कम समय में नाम महाराज कर देते हैं। आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाता है। इस कथा को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। इसके साथ ही यदि आप राधा नाम की महिमा, बांके बिहारी जी की कृपा और वृंदावन से जुड़ी कोई सत्य कथा का आनंद लेना चाहते हैं तो हमारे दूसरे चैनल Achyut prabhat को जरूर देखें। कौशल जी ने बताया, गुरुजी, नाम महाराज कभी भी अपने भक्त को निराश नहीं करते। कुछ देर तो हो सकती है, किंतु कृपा जरूर करते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। निरंतर नाम जप से सांसारिक कार्य तो बन ही जाते हैं, साथ ही साथ भगवान भी मिल जाते हैं, जिसके लिए हम इस संसार में आए हैं। हमारे संत जन तो निरंतर यही बात कहते हैं, किंतु हम उनकी बातों पर ध्यान ही नहीं देते, जिसका कारण है कि हम दिन हम दिन रात केवल संसार पर ही भरोसा करते हैं। लेकिन जब प्रारब्ध के कारण हमारे जीवन में दुख आता है तो हमें केवल परमात्मा की याद ही आने आने लग जाती है। हम मन, मंदिरों, संतों, गुरु की तरफ भागने लग जाते हैं कि कहीं से कोई कृपा हो जाए। गुरुजी, मेरे जीवन में बहुत समस्या आई थी, किंतु नाम महाराज ने सारी समस्या का समाधान कर दिया। गुरुजी, मैं आपको कोटि कोटि प्रणाम करता हूं कि जो आपने इस पापी को नामदान देकर जीवन की सही दिशा दिखा दी। गुरुजी, मैं अपने जीवन के उसी अनुभव को आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, जिससे और लोग भी नाम जप करने के लिए प्रेरित हो सकें।
गुरुजी, मेरा नाम कौशल है, मैं राजस्थान का रहने वाला हूँ। वर्तमान समय में अपने परिवार के साथ बेंगलोर में रह रहा हूँ। मेरे परिवार में मेरी पत्नी और बेटा है। मेरे जीवन में सब कुछ अच्छा चल रहा था। इसको प्रारब्ध कहूँ या इसको अपनी खराब किस्मत, मेरे जीवन में पिछले एक वर्ष से निरंतर कोई ना कोई परेशानी लगातार बनी हुई थी। एक दिन की बात है, जब मैं किसी काम से शहर के बाहर अपनी बाइक से गया हुआ था। जब वापस आ रहा था तो रात के करीब साढ़े ग्यारह बज रहे थे। रास्ते में पेशाब करने के लिए रुका। जब वापस लौटा तो एक युवती अचानक मेरे सामने आ गई और वह बोली कि मुझको दो किलोमीटर तक जाना है, इस समय यहाँ कोई सवारी नहीं मिल रही है। मैंने पूछा कि तुम यहाँ तक कैसे आई? तो बोले कि लिफ्ट लेकर आई हूँ, मेरा पर्स किसी ने चुरा लिया है। पता नहीं मेरे मन में क्या आया, मैंने उसको दो सौ रुपये दे दिए और कहा किसी सवारी से आ जाना। तो वह बोली, इतनी रात में सवारी कहाँ मिलेगी, केवल दो किलोमीटर की तो बात है। मैंने कहा बैठ जाओ। वो बैठ गई। दो किलोमीटर के बाद मैंने जहां उसने बताया था वहां उतार दिया। मैं वहां से घर आ गया। उस रात मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा था। बड़ी मुश्किल से मुझको नींद आई। अगले दिन जब मैं ऑफिस से घर जा रहा था तो मुझे लगा कि मेरी पीछे की सीट पर कोई बैठा हुआ है। मैंने कई बार गाड़ी रोक कर देखा तो पीछे कोई नहीं बैठा था। घर पहुंचते ही मेरा दर्द, सिर दर्द फिर शुरू हो गया। उस रात को मुझको अपने घर में काला एक साया सा भी महसूस हुआ। अगले दिन फिर ऐसा ही हुआ। रात में यह हाल हो गया था कि अगर कोई कुछ बोल दे तो मैं चिल्लाने लगता था। मेरी पत्नी और बच्चे घबरा गए कि आखिर मुझे हुआ क्या है। लेकिन यह मेरे साथ रोज होने लगा। कुछ समय के बाद मुझको रात में ऐसा लगा कि जैसे किसी ने मेरे शरीर को बांध दिया है। मैं पलक तक नहीं, पलक तक नहीं झपका पा रहा था। एक तरफ मेरी पत्नी थी, दूसरी तरफ कोई और लेटा हुआ है। इसका ऐसा मुझको होने लगा। मैंने अगले दिन अपनी पत्नी को बताया तो वह घबरा गई। उसने कहा कि हो ना हो कोई ना कोई नकारात्मक शक्ति आपके पीछे पड़ गई है, तभी आपका व्यवहार पिछले कुछ समय से बदल गया है। मैंने बताया कि रात में जब मैं ऑफिस से घर आता हूं तो कोई मेरे पीछे बैठा होता है, जिसका एहसास तो होता है किंतु कोई दिखता नहीं है। मेरी पत्नी बहुत घबरा गई। उसने यह बात अपने मायके और मेरे घर वालों को दे दी, जिसको सुनकर वह लोग हमारे पास आ गए। किसी तांत्रिक के पास ले गए, किंतु कुछ नहीं हुआ। वह रात में मुझसे बोली, तुम कुछ भी कर लो, मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगी। मुझको मजारों पर ले जाया गया, किंतु वहां भी कुछ नहीं हुआ। एक बात मुझको धीरे धीरे ऐसा लगने लगा कि जैसे मेरा वजन घटने लगा है। मुझको कमजोरी का एहसास होने लगा। जिसने जो जो बताया वो सब कुछ किया, किंतु कुछ नहीं हो रहा था।
कुछ समय के बाद मेरा एक मित्र जिसका नाम अमित है, उसको पता चला, वह मुझसे मिलने आया और उसने मेरी पत्नी से कहा कि गुरुजी का यह नंबर है, वह नाम जप से समस्या का समाधान करते हैं, आप भी करो। मेरी बहन की समस्या का समाधान उन्होंने किया था। गुरुजी, जिसके बाद मेरी पत्नी ने आपको फ़ोन किया, आपसे बात हुई तो आपने मुझे और मेरी पत्नी को नामदान दिया, नाम जप की विधि और सावधानियों के बारे में समझाया। आपने कहा निरंतर नाम जप करते रहना। गुरुजी, आपके कथनानुसार हमारा नाम जप चलता रहा, जिसके बाद आपने हनुमान जी का अनुष्ठान करने को कहा और अनुष्ठान के बारे में आपने मुझको समझाया। गुरुजी, मैंने अनुष्ठान शुरू कर दिया। अनुष्ठान के आठ नौ दिन बाद ही उसने कहा, यह सब बंद कर दो, नाम जप मुझको बिल्कुल पसंद नहीं है, वरना मैं तुमको मार डालूंगी। मैं कुछ नहीं कहा और करता रहा। ग्यारह दिन के बाद फिर कहा, मैं तुमको बार बार बोल रही हूं, तुम बंद करो, मुझे अच्छा नहीं लगता है। मैंने एक चीज तो देख ली थी कि वह मेरे पास तो नहीं आ रही थी। मैं समझ गया कि नाम जप मुझको बचा रहा है। गुरुजी, जिस दिन अनुष्ठान पूरा हुआ उसके बाद से वह कभी भी मेरे पास नहीं आई थी। गुरुजी, उसने मुझे पूरा एक साल परेशान किया था। गुरुजी, नाम जप और अनुष्ठान के कारण मेरे प्राण बच गए। गुरुजी, मुझको समझ में आ गया कि निरंतर नाम जप करने से जीवन की में जो परेशानियां आती हैं वो कभी नहीं आती हैं। गुरुजी, आपने जो कुछ हमारे लिए किया उसके लिए आपको मैं बारंबार प्रणाम करता हूँ। गुरुजी, सच में मुझको लगता है अगर नाम जप ना किया होता तो शायद मेरा बचना मुश्किल था। गुरुजी, आपने जो मुझे सीताराम नाम का दान दिया है, अब वह मरते दम तक नहीं छोड़ूंगा। मेरी पत्नी भी उस दिन से निरंतर नाम जप कर रही है। गुरुजी, बस अपना आशीर्वाद हमारे ऊपर ऐसे ही बनाए रखिएगा। जय जय सीताराम। भाइयों बहनों, आपने देखा भगवान का पावन नाम आपका हर परिस्थिति में, में साथ देता है। निरंतर नाम जप आपके साथ कभी भी कोई अहित नहीं होने देता। राम नाम आपका कोई साथ दे चाहे ना दे, वो जरूर देता है। बस भाव और विश्वास के साथ पूरी शरणागति कर लीजिए। आप केवल नाम जप करें, बाकी सब नाम महाराज पर छोड़ दीजिए। आपको कथा अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय श्री राम लिखना मत भूलिएगा, जिससे दास का मनोबल लगातार बढ़ता रहे और अच्छे प्रेरणादायक वीडियो आपको प्रस्तुत करता रहूं। आपसे निवेदन है, अगर आपके पास भी राम नाम का अनुभव हो तो उसको मेरे ईमेल या व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं, जिस पर वीडियो बनाकर अपने चैनल में अवश्य प्रस्तुत करूंगा। ईमेल का पता, व्हाट्सएप नंबर वीडियो के।